Hello everyone, this is Divyanshi, welcome to GYANODAY ke GURU JI। तो बच्चों क्लास 10th में सप्लीमेंट्री रीडर में यह है थर्ड चैप्टर जिसका नाम है the midnight visitor, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है बच्चों। और इसके राइटर कौन है? Robert Arthur। और आज की इस क्लास में हम लोग ये पूरा कंप्लीट चैप्टर देखने वाले हैं, मतलब साथ-साथ में पूरी कंप्लीट स्टोरी को पढ़ेंगे और जो इसका एक्सप्लेनेशन होगा वो हिंदी में होगा बच्चों, ठीक है। तो इस क्लास में, और आप जानते हैं कि जितने भी सप्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री में जितने भी चैप्टर हैं उनसे रिलेटेड आपके एग्जाम में एमसीक्यूज आते हैं, शॉर्ट आंसर आता है और लॉन्ग आंसर आता है। आज की इस क्लास को पूरा देखने के बाद आपको स्टोरी समझने के बाद कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा, तो पूरी क्लास को जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को बहुत ही अच्छे तरीके से। और सबसे पहले बच्चों हम लोग बात कर लेते हैं स्टोरी स्टार्ट होने से पहले इनके मेन कैरेक्टर से। अब मेन कैरेक्टर कौन-कौन से हैं इनको देख लेते हैं सबसे पहले, तो और भी ज्यादा अच्छे से हमें स्टोरी समझ में आएगी। तो देखिए जो पहले ये कैरेक्टर है बच्चों, ये कौन है? ये बोल रहे हैं, खुद से ही अपना परिचय दे रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? I am ऑजवेल, है ना। इनका नाम क्या होता है? स्पेलिंग आप जरूर ध्यान दीजिएगा, A U S A B L E, ठीक है, ऑजवेल बोलेंगे, ठीक है। तो ये ऑजवेल है बच्चों। अब इनका देख लेते हैं कि क्या इनकी विशेषताएं होती हैं पूरी स्टोरी में। तो ये क्या है इस स्टोरी में? सीक्रेट एजेंट होते हैं और साथ-साथ में इनका जो लुक्स होता है, मतलब ये दिखने में एजेंट जैसे बिल्कुल नहीं होते हैं। और अगर बुद्धिमानी में बात करें तो इनकी बुद्धि जो है ये बैठे-बैठे ही अन्य जासूस को अपने चक्रव्यूह में फंसा लेते हैं। और कुछ इसी तरीके से अन्य जो कैरेक्टर है मैक्स, ऐसे ही इन्होंने बातों से ही उसको फंसाया था। वो हम लोग पढ़ेंगे अभी स्टोरी में कि कैसे क्या था इस स्टोरी में, ठीक है। तो अब इतना जानिए आप कि ये एक सीक्रेट एजेंट थे जो कि ये लुक्स, मतलब इनका जो दिखने में ये बिल्कुल भी एजेंट जैसे नहीं थे, फैट थे, डल थे, ठीक है। और बुद्धिमानी में बात करें तो काफी ज्यादा क्या थे, अच्छे थे, एक्टिव थे, ठीक है। अब उसके बाद जो अगला कैरेक्टर है बच्चों, ये क्या है? ये खुद से ही बोल रहे हैं I am Fowler, मैं कौन हूँ? फाउलर हूँ। और देखिए स्टोरी में बात करें तो ये जो फाउलर है ये एक यंग रोमांटिक राइटर होता है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं? राइटर। और ये ऑजवेल से मिलने के लिए आते हैं क्योंकि इन्हें अपने स्टोरी लिखने के लिए, अब जाहिर सी बात है जो भी राइटर होता है उसको स्टोरी लिखने के लिए कुछ डाटा कलेक्ट करना होता है, ठीक है। तो उस उद्देश्य से आए थे वो किसके पास? ऑजवेल के पास आए थे। और तो इसके बारे में हमें क्लियर हो गया। अब उसके बाद हम लोग अगले कैरेक्टर से मिलते हैं जो कि कौन है? मैक्स। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है इस स्टोरी में बच्चों। ये क्या है कि ये अनदर सीक्रेट एजेंट होते हैं स्टोरी में। पहला सीक्रेट एजेंट कौन होता है? ऑजवेल होते हैं। और सेकंड सीक्रेट एजेंट कौन होता है? मैक्स होता है, जो कि ऑजवेल से, मतलब ऑजवेल के थ्रू जो उसे न्यू मिसाइल्स के बारे में रिपोर्ट मिलने वाली थी उसे ये लेकर के भागना चाहता है, ठीक है। तो उस वजह से आया था, उस उद्देश्य से आया था। तो इतना हम लोगों ने समझ लिया कैरेक्टर में। तो तीन बच्चों मेन कैरेक्टर है, एक फर्स्ट है हमारा ऑजवेल जो कि सीक्रेट एजेंट होता है, और सेकंड हमारा कैरेक्टर है फाउलर जो कि राइटर होता है, और थर्ड बच्चों कैरेक्टर है मैक्स जो कि अनदर सीक्रेट एजेंट होता है। तो इतना हम लोगों ने समझ लिया। अब चलिए देखते हैं अपने स्टोरी की तरफ। और ये पिक्चर बच्चों आपके लिए, इसमें भी पूरा देख करके ही कुछ समझ में आ रहा है। चलिए देखते हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं कि ये है बच्चों ऑजवेल, ठीक है, ऑजवेल है, और ये इसके पीछे डरा हुआ दिख रहा है। अभी स्टोरी में ऐसी ही बात होगी, ऐसी ही सिचुएशन आएगी अभी, ठीक है। तो ये कौन है बच्चों? फाउलर है। और ये कौन है जिसने पिस्टल ऐसे शूट करके लगाया हुआ है? तो यही है हमारे मैक्स, ठीक है। तो दिखने में भी, हाँ दिखने में कैसे है इसके बारे में बात कर चुके हैं। तो इतना क्लियर है बच्चों, तीन मेन कैरेक्टर हैं इसमें। अब देखते हैं हम लोग फटाफट स्टोरी को, उसमें मेन पॉइंट्स को देखेंगे। क्यों? अगर आप एक बार अच्छे से पूरी स्टोरी को समझ गए बच्चों, उसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। इसमें चाहे जैसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में बन के आएंगे। अब सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बच्चों, जब स्टोरी को पढ़ेंगे तो इसमें क्या है कि Fowler meets Oswald a secret agent, मतलब जब फाउलर ऑजवेल से मिलता है, जो कि ऑजवेल क्या होता है, एक सीक्रेट एजेंट होता है। फिर उसके बाद बच्चों हम लोग बात करेंगे जो सेकंड हम लोग का सेकंड हेडिंग है अनदर सीक्रेट एजेंट। अभी हम लोगों ने बात किया कि जो हमारा अनदर सीक्रेट एजेंट था वो कौन था, मैक्स था, ठीक है, मैक्स था, उसके बारे में देखेंगे। फिर उसके बाद थर्ड हेडिंग में बच्चों देखेंगे कि आखिर मैक्स का मिशन क्या था, उसका उद्देश्य क्या था, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर उसके बाद Oswald talks about the balcony, फिर कैसे ऑजवेल जो है बालकनी के बारे में कहानी बनाता है, उसके बारे में बात करता है, और कैसे मैक्स जो है उनकी बातों में फंसता है। कुछ ऐसा ही पूरा स्टोरी में देखेंगे। और जो नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों वो क्या है, वेटिंग फॉर द रिपोर्ट। फिर रिपोर्ट का इंतजार होता है, कैसी सिचुएशन होती है उसके बारे में बात करेंगे। फिर मैक्स अटेम्प्ट टू एस्केप, फिर मैक्स के भागने का प्रयास कैसे होता है स्टोरी में, उसे भी देखेंगे, ठीक है। और लास्ट में फिर हम लोग क्या देखेंगे कि अचानक से एक अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट आता है उसमें, है ना, अचानक से एक जो है क्या आता है, ट्विस्ट आता है, मतलब एक अलग ही उसकी वो होती है। जो हम लोग स्टोरी अभी पढ़ेंगे तो बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा बच्चों। तो अभी मैंने फटाफट आप सभी को दिखा दिया।
कि क्या-क्या आज की इस स्टोरी में हम लोग देखने वाले हैं। तो फर्स्ट हमारा जो पॉइंट था, आप चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो आप लोग लास्ट तक हमारे साथ जरूर बने रहिएगा, क्योंकि हर एक वर्ड, कुछ ऐसे वर्ड भी आएंगे जिनका मीनिंग आपको पता होना चाहिए, क्योंकि वहीं से बच्चों एमसीक्यू भी बनता है और शॉर्ट आंसर भी आपको लिखना होगा तो आप आसानी से लिख सकते हैं। तो इसलिए आपको ये स्टोरी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये इम्पॉर्टेंट चैप्टर भी है आपकी सप्लीमेंट्री में। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहली हेडिंग क्या है बच्चों हमारी? Fowler meets Oswell, a secret agent. Oswell जो कि एक सीक्रेट एजेंट होता है, एक जासूस होता है, है ना। वो जब फाउलर उससे मिलता है तो मिलता है तो क्या होता है, देखिए यहाँ पर क्या है कि Fowler is a young romantic writer. इसके बारे में अभी जब हम लोगों ने बच्चों कैरेक्टर देखा था तो पढ़ा था, है ना, बोला था हम लोगों ने कि क्या है, वो एक यंग रोमांटिक राइटर होता है। कौन? फाउलर, ठीक है। बस हर एक ऐसे ही पॉइंट को आप नोटिस करते चलिएगा। आप देखिए, had come to meet a secret agent, यहां पर मेट नहीं होगा बच्चों, मेट होना चाहिए, ठीक है। वो मिलने आया था, सीक्रेट एजेंट से मिलने के लिए आया था। एंड उसके बाद देखिए, Oswell in a French hotel, मतलब जब फाउलर ऑजवेल से मिलने आया था तो वो एक फ्रेंच होटल में मिलने आया था उससे। कौन? फाउलर मिलने आता है ऑजवेल से। उसके बाद देखिए बच्चों क्या है, फाउलर वाज डिसअपॉइंटेड। फाउलर जो है वो डिसअपॉइंटेड हो जाता है, मतलब उसको देख करके डिसअपॉइंटेड बोले तो निराश हो जाता है ऑजवेल को देख करके। अब उसके बाद देखिए, हाँ, disappointed to see Oswell, Oswell को देख के वो निराश हो जाता है। As he could not find any characteristics of a secret agent in in Oswell. अब यहां पर देखिए बच्चों, कहने का मतलब यह है, सुनिएगा ध्यान से, कि जब फाउलर ऑजवेल से मिलता है तो इसलिए वो निराश हो जाता है क्योंकि वो पहले से सोच के आया था कि जब वो ऑजवेल से मिलेगा जो कि एक सीक्रेट एजेंट है तो वो कैसा होगा दिखने में, और जब वो ऑजवेल से मिलता है तो ऐसा, ऐसा कोई भी इसमें विशेषता नहीं पाता है, कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना, ऐसी कोई भी विशेषता नहीं पा, पाता है कि जो कि एक सीक्रेट एजेंट में होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको इतना म-, अ, समझ में आया कि वो किस लिए डिसअपॉइंटेड हो जाता है, could not find any characteristics, मतलब उसमें कोई भी विशेषता नहीं मिलती है एज अ सीक्रेट एजेंट, जो कि एक सीक्रेट एजेंट में होनी चाहिए। एज ही हैड रीड, जैसा कि फाउलर ने पढ़ा था ऑजवेल के बारे में, ऐसी कोई भी उसे विशेषता नहीं मिलती है। अब देखिए आगे क्या होता है। फाउलर हैड इमेजिन्ड, और उसने कल्पना की थी, है ना, इमेजिन किया था, ऑजवेल, ऑजवेल के लिए एज अ मिस्टीरियस पर्सन, कि वो कैसा पर्सन होगा, एक मिस्टीरियस बोले तो रहस्यमयी व्यक्ति होगा, है ना। कैसे मिस्टीरियस पर्सन होगा, with a crack of pistol and drugs in wine, कि मतलब जैसे एक जासूस होता है ना, सीक्रेट एजेंट होता है, उसके पास कैसे, अ, पिस्टल होती है, क्रैक ऑफ पिस्टल के साथ में उसकी आवाज़ों के साथ में ऐसे पिस्टल होती है। एंड अगर बात करें तो उसके पास नशीले पेय पदार्थ भी होते हैं, है ना। तो यहाँ पर बात हो रही है कि ड्रग्स इन वाइन, नशीले पेय पदार्थ भी होते हैं। तो ऐसी कल्पना किया था फाउलर ने, सोचा था कि ऑजवेल भी कुछ ऐसा ही होगा, लेकिन जब वो ऐसी विशेषताएं नहीं पाता है ऑजवेल में, तो वो क्या हो जाता है बच्चों, काफी ज्यादा निराश हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए इंस्टेड, इसके बजाय he met a dull fat man in an unromantic location, मतलब वो एक नीरस स्थान पर, है ना, अनरोमांटिक लोकेशन बोले तो एक नीरस स्थान पर कैसे व्यक्ति से मिलता है जो कि क्या होता है बच्चों, फैट होता है और साथ-साथ में डल होता है, मतलब सुस्त टाइप का होता है देखने में और मोटा होता है। तो ये ठीक है, तो फाउलर जो है जब उससे मिलता है तो उसे देखता है कि ये फैट है, डल है, इसमें कोई सीक्रेट एजेंट वाले गुण भी नहीं है, तो इसलिए वो देख करके निराश हो जाता है। अब क्या है बच्चों, देखिए ऑजवेल गेस्ड फाउलर्स डिसअपॉइंटमेंट, लेकिन ऑजवेल जो है वो गेस कर लेता है, अनुमान लगा लेता है कि फाउलर के डिसअपॉइंटमेंट की, कि उसकी निराशा किस वजह से है। तो उसकी निराशा का अनुमान लगा लेता है कौन, ऑजवेल। क्योंकि अभी बच्चों हम लोगों ने बात किया कि ऑजवेल दिखने में तो ऐसा नहीं था, लेकिन जो उसका माइंड था वो ऑल टाइम एक्टिव रहता था, कैसे बिल्कुल जासूसों वाला ही था माइंड उसका, ठीक है। अब देखिए ऑजवेल टोल्ड फाउलर, अब ऑजवेल जो है, ऑजवेल जो है वो फाउलर से कहता है, उसने उसको बताया दैट कि soon he would receive a very important report, कि जल्दी ही उसको एक ऐसी रिपोर्ट मिलने वाली है दैट जो कि could change the course of history, कि जो कि इतिहास के, इतिहास का ही रुख बदल देगी। यहाँ पर कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो वो ऑजवेल जो है फाउलर को ये कहता है। पहले क्या होता है देखिए, जब फाउलर ऑजवेल से मिलता है तो फाउलर उसको देख करके काफी निराश हो जाता है। और क्यों हो जाता है, क्योंकि उसने उसमें कोई भी विशेषता नहीं पाई थी। अब क्या होता है कि ऑज-, ऑजवेल तुरंत इस बात को समझ जाता है। अब वो जब समझ जाता है तो वो क्या कहता है, तुरंत फाउलर से कहता है कि आप, फिर यही बोलता है ना कि that soon would receive a important report, कि जल्दी ही उसे एक ऐसी इंपॉर्टेंट, अ, रिपोर्ट मिलने वाली है जिससे इतिहास का पूरा क्या बदल जाएगा, रुख बदल जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देखा कि जब फाउलर ऑजवेल से मिलता है। अब उसके बाद फटाफट देखते हैं बच्चों नेक्स्ट, उसमें अनदर सीक्रेट एजेंट मैक्स के बारे में बात करते हैं, है ना। जो दूसरा सीक्रेट एजेंट होता है, एक कौन होता है, ऑजवेल होता है, दूसरा कौन है बच्चों, मैक्स है। अब इसके बारे में फटाफट देखते हैं। देखिए When both Oswald and Fowler, जब Oswald and Fowler entered Oswald's hotel room and switch on the light. देखिए क्या होता है कि जब Oswald and Fowler entered Oswald's hotel, जब वो ऑजवेल के होटल के रूम में एंटर करते हैं, ठीक है, प्रवेश करते हैं, and switch on the light, और फिर लाइट को ऑन करते हैं, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, ठीक है। ये है ऑजवेल और ये इनके पीछे है फाउलर और ये है मैक्स। तो देखिए जैसे ही ये एंटर करते हैं रूम में तो वो क्या करते हैं, देखिए इन्होंने स्विच ऑन किया और जैसे ही स्विच ऑन किया लाइट जली, ऑलरेडी वहां पहले से मैक्स बैठा हुआ था रूम पर उसके, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि जैसे ही स्विच ऑन किया उसने क्या किया, लाइट जलाया। They saw a man pointing a small automatic pistol towards them, towards them मतलब उसकी ओर, ठीक है। तो जैसे ही उसने लाइट जलाया, दे सॉ, उन्होंने देखा, अ मैन, एक व्यक्ति, पॉइंटिंग मतलब निशाना लगा रहा था स्मॉल ऑटोमेटिक पिस्टल से, है ना, पिस्टल से टुवर्ड्स देम मतलब उनकी ओर। तो जैसे ही उन्होंने स्विच ऑन किया, लाइट जली, पहले कमरे में अंधेरा था, लाइट जली, तुरंत उसने क्या कर दिया, उसके ऊपर निशाना लगा दिया, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब आगे देखते हैं बच्चों, दिस मैन वाज मैक्स। वो मैन कौन होता है, मैक्स होता है, ठीक है, अनदर सीक्रेट एजेंट, जो कि अनदर सीक्रेट एजेंट होता है। अब देखिए इतना देखने के बाद अब आप केवल यहाँ पर ये नोटिस करिएगा कि ऑजवेल का रिएक्शन कैसा होता है आप उसके आगे। अब देखिए ऑजवेल वो सरप्राइज्ड, पहले तो वो क्या हो जाता है, सरप्राइज्ड हो जाता है टू सी मैक्स, वो मैक्स को देख करके सरप्राइज्ड हो जाता है, मतलब आश्चर्यचकित हो जाता है, उसको हैरान हो जाता है देख करके। इन फ्रांस, मतलब फ्रांस में उसे देख करके हैरान हो जाता है। As according to the information he had, Max was suppose to be in Berlin. देखिए ऐसा रिलैक-, अ, उसका रिएक्शन होता है जब ऑजवेल उसको मैक्स को देखता है, लाइट जलती है और सीधे वो पॉइंट मतलब गन को कर देता है, पॉइंट कर देता है पिस्टल को। तो वो देखता है कि अरे मैक्स तुम यहाँ, वो तुरंत पहचान लेता है और ऐसी लैंग्वेज में ऐसे करके बोलता है, हम लोग यहाँ पर प्रैक्टिस करें, हाँ कैसे बोलता है कि अरे मैक्स तो यहाँ तुम्हें तो बर्लिन में होना चाहिए था ना, देखिए बर्लिन लिखा हुआ है, तो क्या बोलता है कि मैक्स तो यहाँ कैसे, तुझे तो बर्लिन में होना चाहिए, तो तू फ्रांस में कैसे आ गया। कौन ऐसा बोलता है, ऑजवेल बोलता है। तो इतना क्लियर है बच्चों कि मैक्स कैसे ही जब दोनों एंटर करते हैं और वो ऑलरेडी उसके रूम में होता है, ठीक है, और फिर ऑजवेल कैसे रिएक्शन करता है, ये हम लोगों ने देखा। अब इसके बाद देखते हैं जो अगला हमारा पॉइंट है, आई थिंक आपको समझ में भी आ रहा होगा बच्चों, साथ साथ में आप बस हर एक पॉइंट को नोटिस करिएगा क्योंकि यहीं से प्रश्न बनते हैं। अब देखिए मैक्स मिशन, आखिर जब ये मैक्स आता है इनके रूम में तो उसका कुछ ना कुछ तो मिशन होगा ना, मतलब कोई ना कोई उद्देश्य होगा तभी तो आएगा ये, ठीक है। तो इसी वजह से आया है, किस वजह से आया है इसको देखते हैं। अब देखिए मैक्स वॉज थिन, वो कैसा है, थिन है, दुबला पतला सा है, but not very tall, ठीक है, बट लेकिन वो क्या है, ज्यादा लंबा नहीं है, देखने में कैसा है, दुबला पतला सा है और ज्यादा लंबा नहीं है। He appeared clever and cunning like a fox, वो फॉक्स की तरह, बोले तो लोमड़ी की तरह कैसा था, क्लेवर था मतलब चालाक था, एंड कनिंग चतुर था, ठीक है। तो वो एक लोमड़ी की तरह चालाक और चतुर था। He clearly told Oswald to the purpose of being in his room, मतलब उसने स्पष्ट रूप से ही ऑजवेल को बता दिया था कि उसके रूम में आने का उसका पर्पस क्या है, मतलब उद्देश्य क्या है, ठीक है। अब देखिए he wanted to take away the highly highly confidential report about some new missiles. उसने पहले स्पष्ट रूप से ही बता दिया था कि वो कमरे में क्यों आया है। फिर उसके बाद he wanted to take away, वो ले जाना चाहता था द हाईली कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स, जो मतलब अत्यधिक कॉन्फिडेंशियल का मतलब होता है बच्चों गुप्त, है ना, या गोपनीय भी कह सकते हैं, गोपनीय, ठीक है। तो इस स्पेलिंग का मतलब समझिएगा, कॉन्फिडेंशियल मतलब होता है गोपनीय, गुप्त बोल सकते हैं। तो वो रिपोर्ट्स को ले जाना चाहता था अबाउट सम न्यू मिसाइल्स, जो कि कुछ न्यू मिसाइल्स से रिलेटेड थी, ठीक है। तो उनको ले जाना चाहता था और ये ऑजवेल को मिलने वाली थी रात के साढ़े बारह बजे के करीब, है ना, ऑजवेल को मिलने वाली थी और वो उन्हीं को ले जाना चाहता था क्योंकि ऑजवेल ने ऑलरेडी फाउलर को बता रखा था कि ये कुछ ऐसी रिपोर्ट्स हैं जो मिलने वाली हैं जिससे इतिहास का क्या पूरा रुख बदल जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए क्या होता है, that Oswald would get that night, जो कि ऑजवेल को उस रात मिलने वाली थी। तो यहाँ पर ये इसका मिशन होता है। मिशन क्या होता है कि इन रिपोर्ट्स को ले जाना। अब आगे देखिए क्या होता है बच्चों, Oswald talks about the balcony. अब देखिए अब, अब वो अपना माइंड चलाना शुरू करता है, है ना। अब वो बालकनी के बारे में कैसे बात करता है, कैसे करता है, देखिए, क्योंकि अभी मैंने हम लोगों ने बात करी कि जो है वो दिखने में तो एजेंट जैसा बिल्कुल जासूस जैसा नहीं दिखता था, दिखने में आपको एकदम वो फैट डल जैसा दिखता था, लेकिन जो उसका माइंड था वो बिल्कुल जासूसों वाला था।
अब यहाँ पर देखिए, Oswald sat on the arm chair and complained about the balcony. अब वो क्या करता है कि ऑलरेडी मैक्स तो उसके रूम में होता है, फिर वो क्या करता है ऑजवेल आराम से आर्म चेयर में बैठ जाता है, बैठ जाता है। उसके बाद अब क्या करता है, अब धीरे धीरे देखिए गणना बनाना शुरू करता है और क्या करता है, बालकनी के बारे में कंप्लेन करना शुरू कर देता है। अब क्या बोलता है देखिए, balcony that is attached to his room. Oswald सबसे पहले आर्म चेयर पे बैठता है और उसके बाद शिकायत करता है अबाउट द बालकनी के बारे में शिकायत करता है दैट इज अटैच्ड, जो कि उसके कमरे से क्या है, अटैच है, है ना, सटी हुई है, उसके बारे में बात करते हैं। और फिर क्या कहता है सुनिएगा, ही टोल्ड फाउलर, और वो फाउलर से कहता है दैट कि this was the second time that someone use the balcony. ये दूसरी बार ऐसा हुआ है कि किसी ने इस बालकनी का यूज किया है, मतलब प्रयोग किया है और इस कमरे में एंट्री कर लिया है। ऐसे वो थोड़ा सा ऐसे करके बोलता है बातों में कि दूसरी बार ऐसा हुआ है, फाउलर से कहता है, है ना। बालकनी टू सीक्रेटली, मतलब एंटर, सीक्रेटली यहाँ पर बोले तो एकदम, अ, जैसे छुप करके एंटर किया है, मतलब प्रवेश किया है हिज रूम, उसके कमरे में। Max then clarified that he did not enter the room through the balcony but had entered with the help of passkey. फिर उसके बाद जो मैक्स है वो क्लैरिफाइड कर देता है, मतलब स्पष्ट करता है कि वो बालकनी से उसके कमरे में नहीं आया है, बल्कि वो तो मेन डोर से ही आया है उसके कमरे में, है ना। पास की से, पास की मतलब एक दूसरी चाबी से, और मतलब उसके लॉक को तोड़ करके खोल करके वो कमरे में उसने एंटर किया, ठीक है। तो ये वो खुद से ही क्या वो कर देता है, स्पष्ट कर देता है, क्लैरिफाइड कर देता है। तो यहाँ पर देखिए बच्चों ऐसे है, कहने का मतलब कि जब ऑजवेल आराम से आर्म चेयर पर बैठ जाता है, उसके बाद बालकनी के बारे में बात करता है और क्या कहता है कि दूसरी बार ऐसा हुआ है कि कोई छुप के मेरे कमरे में प्रवेश किया है। फिर मैक्स उसको क्लैरिफाइड कर देता है कि मैं बालकनी से आपके कमरे में नहीं आया हूँ, मैं मेन डोर से आया हूँ आपके कमरे में। अब उसके बाद आगे देखिए क्या होता है। Oswald explain to Fowler that it was actually not his balcony but the balcony of the next apartment. अब बालकनी के बारे में क्या बात करता है कि उसने एक्सप्लेन किया फाउलर को, है ना, that it was actually not his balcony, कि मतलब ये वास्तव में उसकी बालकनी नहीं है, किसकी, ऑजवेल की, है ना, ऑजवेल की बालकनी नहीं है, लेकिन balcony of the next apartment, ये जो बालकनी है वो नेक्स्ट अपार्टमेंट की है, मतलब जो दूसरा मकान है उसके रूम के बगल में उसकी बालकनी है, ठीक है। अब देखिए क्या होता है आगे, ही फर्दर टोल्ड, और वो आगे उसके बारे में बात करता है, हिम किसको, फाउलर से ही कहता है, और एक चीज बच्चों नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर ऑसवेल कहता तो फाउलर से है, लेकिन वो किसको इंडिकेट करना चाहता है इनडायरेक्ट तरीके से, मैक्स को, ठीक है। और मैक्स उस बात को सुनता रहता है कि कैसे वो बालकनी के बारे में बात कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर फर्दर टोल्ड हिम, फिर उसने आगे उसको बताया ऑसवेल ने, है ना, फाउलर को, दैट की his room and the next apartment, कि मतलब उसका कमरा और जो नेक्स्ट अपार्टमेंट है, मतलब जो अगला मकान है, were earlier a large unit, मतलब जल्दी ही क्या थे, एक बड़ा खंड थे, ठीक है। दोनों मिलाकर के, मतलब बगल वाला मकान और उसका कमरा, दोनों एक बड़ा खंड थे। नाउ, लेकिन अब, है ना, नाउ अब the unit had been divided, और ये जो अब खंड है ये क्या हो गए हैं, डिवाइड हो गए हैं, ठीक है, डिवाइड हो गए हैं। बट लेकिन बालकनी स्टिल एग्जिस्ट, लेकिन जो बालकनी है वो अभी तक है, ठीक है। वो क्या कहता है कि जो बालकनी है वो अभी तक है। The management had done nothing to block the balcony, लेकिन जो मैनेजमेंट यानी जो प्रबंधक है उन्होंने बालकनी को क्लोज करने का, है ना, उसे ब्लॉक करने का कोई भी मैनेजमेंट नहीं किया है, मतलब कोई भी उसका भी तरीका नहीं किया है कि किस तरीके से बालकनी को बंद कर दिया जाए। तो देखिए कैसे वो आराम से आर्म चेयर पर बैठता है और इतनी बातें बना लेता है, है ना। कहता फाउलर से है लेकिन इंडिकेट इनडायरेक्ट वे में किसको करता है, मैक्स को करता है। अब मैक्स तुरंत समझ जाता है कि ये इस रूम में जो विंडो है, है ना, जो विंडो है वो उसके पीछे क्या है, बालकनी है, कि अगर मान लीजिए वो वहां से जाएगा तो वो बालकनी में जाएगा। उसने अपने माइंड में ऐसा ही सेट कर लिया। अब देखते हैं बच्चों इसके बाद क्या है कि वेटिंग फॉर द रिपोर्ट। अब ऐसा होने के बाद वो रिपोर्ट का इंतजार करते हैं, इंतजार करते हैं। तो देखिए Max began to talk about the arrival of the report. अब वो रिपोर्ट के अराइवल का मतलब उसके पहुंचने के बारे में बात करना शुरू कर देता है। कौन? मैक्स, ठीक है। उसने बात करना शुरू कर दिया रिपोर्ट के बारे में। फिर देखिए क्या होता है, ही टोल्ड ऑसवेल, और फिर उसने ऑसवेल को बताया that the report would arrive in half an hour, कि जो रिपोर्ट है वो आधे घंटे में आ जाएगी। क्या कहता है ऑसवेल से कि जो रिपोर्ट है ये आधे घंटे में आ जाएगी। आप देखिए ऑसवेल क्या करता है, Oswald told him that he was suppose to get the report at 12:30 AM। मतलब वो कहता है कि जिस बारे में आप रिपोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं वो कितने बजे मिलने वाली है, 12:30 पे मिलने वाली है, ठीक है, एएम मतलब रात के, रात के साढ़े बारह बजे मिलने वाली है। Oswald wanted to know how Max came to know, मतलब ऑसवेल ये जानना चाहता है कि कैसे मैक्स को इसके बारे में पता चला और किस तरीके से वो यहाँ पर आया, ठीक है, आया। About the report but Max asked Oswald, लेकिन मैक्स ही ऑसवेल से पूछता है How his people had got that report, कि कैसे उसके लोगों ने इस रिपोर्ट को प्राप्त किया, है ना, कैसे उन्हें ये मिली। मतलब ऑजवेल पहले उससे पूछना चाहता है, लेकिन मैक्स खुद ही से उससे पूछता है, ऐसे क्वेश्चन करता है। ठीक है बच्चों, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं है आपको, बहुत ही इजी स्टोरी है। बस देखिए यहाँ पर लाइन टू लाइन बताने का ये मतलब है कि मान लीजिए आपको कैसे भी एग्जाम में प्रश्न आता है, आप समझ लेंगे तुरंत। ठीक है, अब अगला देखते हैं फटाफट हम लोग कि मैक्स अटेम्प्ट टू एस्केप। अब मैक्स का भागने का प्रयास कैसा होता है, बस यहाँ पर आप ध्यान से जरूर एक बार सुनिएगा। अभी तक तो आपको स्टोरी में समझ में आया है, ठीक है। अब यहाँ पर जरूर देखिएगा कि ये सभी होने के बा-, बाद कि जैसे वो रूम में एंटर करता है, फिर कैसे उसको पॉइंट मतलब अपनी पिस्टल के पॉइंट पर लेता है, किसको, ऑजवेल को एंड फाउलर को। और फाउलर काफी ज्यादा डर जाता है क्योंकि वो किसी भी प्रकार का जासूस तो होता नहीं है, वो तो राइटर होता है, है ना। फिर कैसे वो बालकनी के बारे में बातें करता है ऑजवेल, इनडायरेक्ट वे में मैक्स को बताना चाहता है। अब देखिए सडनली, अचानक से बच्चों सुनिएगा, अचानक से there was a knocking at the door. अचानक से क्या होता है, किसी ने दस्तक दी दरवाजे पर, है ना। नॉकिंग मतलब खटखटाना होता है। तो ऐसा ही मतलब सिचुएशन बनी हुई थी कि वो तीनों ही रूम में थे और दरवाजा बंद था। फिर अचानक से क्या होता है, दरवाजे, दरवाजे पर खटखटाने की आवाज आती है, ठीक है, आवाज आती है। अब देखिए वहां पर क्या होता है, Oswald informed Max that it was the police whom he had called the for called for extra protection. जैसे ही खटखटाने की आवाज आती है, ऑजवेल क्या बोलता है, देखिए मौके का फायदा उठाता है वो, पूरा समझिएगा, मौके का फायदा उठाता है और क्या बोलता है कि ऑजवेल इन्फॉर्म्ड मैक्स, उसने तुरंत मैक्स से बोला कि that it was the police, कि वो कौन है, पुलिस है, ठीक है, पुलिस है, हुम जिसको he had called for extra protection, जिसे उसने एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए बुलाया था, क्योंकि ऑजवेल जानता था, उसने ऐसी बात बना दी वहां पर। वो कहता है कि मैं जानता था कि मुझे ये रिपोर्ट मिलने वाली है और मेरी जान को खतरा हो सकता है, इसलिए मैंने पुलिस को पहले ही सूचित कर दिया था कि आप मतलब आप मेरी निगरानी के लिए आप मेरे आसपास रहें। वो ऐसा मैक्स से कह देता है। आप देखिए क्या होता है बच्चों, this information made Max nervous, और ये जो सूचना होती है कि वो जब कह देता है कि पुलिस है तो मैक्स क्या हो जाता है, दुखी हो जाता है, दुखी हो जाता है। As the knocking was repeated loudly, और जो नॉकिंग मतलब खटखटाने की आवाज थी वो रिपीट फिर से लाउडली मतलब तेज हो गई। जैसे मान लीजिए हमारे घर पे कोई आता है और किसी ने दरवाजे पर एक बार खटखटाने की आवाज लगाई है ना, किसी को नहीं सुनाई पड़ा, फिर वो तेजी से एक बार करता है ना, वैसे ही कुछ यहाँ भी हुआ कि एक बार में नहीं खुला तो वो तेजी से आवाज आ गई। अब देखिए आगे क्या होता है, मैक्स एंग्रीली, एंग्रीली बच्चों बोले तो गुस्से से, है ना, गुस्से से थ्रेटेंड ऑजवेल, थ्रेटेंड मतलब होता है बच्चों धमकी दिया, ठीक है। थ्रेटेंड का मतलब क्या होगा यहाँ पर, उसने धमकी दिया ऑजवेल को। अब मैक्स क्या करता है, गुस्से से ऑजवेल को धमकी देता है, धमकी देता है टू आस्क द पुलिस, मतलब पुलिस से कहने के लिए टू गो अवे, मतलब क्या कहता है, उसको धमकी देता है कि पुलिस को यहाँ से जाने के लिए बोलो, और ही वुड शूट हिम, और नहीं तो वो उससे क्या कर देगा, शूट कर देगा। ऐसा कौन कहता है, मैक्स कहता है। मैक्स ऑजवेल से क्या कह-, मतलब वो क्या कहता है कि पुलिस को जाने के लिए बोलो वरना मैं तुम्हें क्या कर दूंगा, शूट कर दूंगा। अब फाउलर तो ऐसे ही डर जाता है, ठीक है। अब देखिए हाउएवर, हालांकि ऑजवेल टोल्ड मैक्स, अब देखिए ऑजवेल डरता नहीं है, ठीक है। अब फिर अभी उसकी जो गणना बना रहा था वो चालू है, ठीक है, वो डरता नहीं है बिल्कुल भी। क्या कहता है मैक्स से, अब मैक्स से कहता है बच्चों that the door was unlocked. Max तो जानता है कि दरवाजा जो है अनलॉक्ड है, मतलब लॉक नहीं है दरवाजा, ठीक है। वो मैक्स से कहता है and police would shoot him, और पुलिस जैसे ही अगर उसने एंट्री कर दिया रूम में तो वो तुम्हें क्या कर देगी, तुम्हें शूट कर देगी, वो मैक्स से कह देता है। अब मैक्स और डर जाता है, ठीक है, वो डर जाता है। अब देखिए द नॉकिंग, और जो खटखटाने की आवाज थी at the door became louder, अब जो खटखटाने की आवाज थी वो और तेज हो गई। अब अंदर ये सब कुछ हो रहा है और जो खटखटाने की आवाज है वो और तेज हो गई। एंड समवन शाउटेड ऑजवेल्स नेम, और कोई जो है उसका नाम बोल देता है, समवन है ना, यहाँ पर जो भी गेट के बाहर होता है वो किसका नाम बोलता है, ऑजवेल का नाम पुकार देता है। अब जब उसने उसका नाम पुकार दिया, अब मैक्स थोड़ा सा और भी ज्यादा डर गया। अब देखिए क्या होता है, Max decided to wait in the balcony until the police went away, कि मतलब जब तक पुलिस नहीं चली जाती वो बालकनी में इंतजार कर लेगा, ऐसा उसने डिसाइड कर लिया था मैक्स से, मैक्स ने, ठीक है। ही क्लाइम्ड, अब वो चढ़ जाता है द विंडो, खिड़की पर, है ना, सिल एंड जम्प्ड आउट, और क्या कर देता है, सिल मतलब जानते हैं बच्चों क्या होता है, चौखट, चौखट जानते हैं ना उसको बोलते हैं। तो चौखट पर वो क्या कर देता है, चढ़ जाता है, उस खिड़की की चौखट पर चढ़ जाता है एंड जम्प्ड आउट, और बाहर क्या कर देता है, छलांग लगा देता है, मतलब कूद जाता है। It as soon as the door was open, और जैसे ही वो, अ, विंडो से छलांग लगा देता है बच्चों, दरवा-, दरवाजा क्या होता है, खुल जाता है। अब दरवाजा खुल जाता है तो देखिए क्या होता है। लास्ट एक थोड़ा सा है बच्चों टॉपिक, वहां पर जरूर ध्यान से सुनिएगा अब आगे क्या होता है। तो सबसे पहले देखिए ये इमेज है यहाँ पर, है ना, देखिए ये कैसे आर्म चेयर पर आराम से बैठा हुआ है और फाउलर इसके पीछे खड़ा हुआ है, ठीक है, वो डर के एकदम खड़ा हुआ है। और ये मैक्स कैसे उसको धमकी दे रहा है, और इसका एक पैर आप नोटिस कर रहे हैं, जो ये खिड़की है उसके सिल पर है, मतलब चौखट पर है, ठीक है, वो तैनात भी है पीछे कूदने के लिए। तो ऐसी कुछ कंडीशन होती है बच्चों, ये ऐसी कंडीशन होती है पूरी स्टोरी में, आप इमेजिन भी कर रहे होंगे साथ साथ में। अब देखते हैं क्या होता है। तो जैसे ही दरवाजा खुलता है और मैक्स क्या कर देता है, बाहर बालकनी के लिए क्या कर देता है, छलांग लगा देता है। अब देखिए वहां पर आता है अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट, मतलब अचानक से एक मोड़ आता है कहानी में। अब क्या आता है देखिए, the door of the room was open and the waiter came in with drinks. और जैसे ही दरवाजा खुलता है वहां कोई पुलिस वुलिस नहीं होती है, बल्कि वेटर जो है आ, क्या ड्रिंक्स लेकर के आता है, जैसा कि ऑजवेल ने ऑर्डर किया था, ठीक है, ड्रिंक लेकर के आता है। फाउलर वाज शॉक्ड। अब फाउलर जो है वो देख करके शॉक्ड हो जाता है, मतलब हैरान हो जाता है कि यहाँ तो कोई भी पुलिस नहीं है, है ना। He wanted to know where was the police. अब फाउलर ये जानना चाहता था कि पुलिस कहाँ है भैया, जिसके डर से मैक्स भाग गया था, ठीक है। And how Max would get arrested. और फिर वो कहता है कि मतलब पुलिस कहाँ है, कैसे वो उसको अरेस्ट करेगी, किसको, मैक्स को। कौन कहता है ऐसा, फाउलर कहता है। अब देखिए ऑजवेल इन्फॉर्म्ड हिम, फिर वो उसे क्या करता है, हिम किसको यहाँ पर, फाउलर को सूचित करता है, उसको बताता है दैट की देयर वाज नो पुलिस, यहाँ कोई भी पुलिस नहीं थी। And it was only the waiter Henry. और इसका नाम याद रखिएगा बच्चों आप सभी, वेटर का नाम क्या था, हेनरी। तो ऑजवेल कहता है यहाँ कोई पुलिस नहीं थी, ऐसे बोलता है यहाँ कोई पुलिस नहीं थी, ये ये तो कौन था, वेटर था, जिसका नाम क्या है, हेनरी है, है ना। With the drinks he had ordered, ये तो ड्रिंक्स लेकर के आया था जो कि मैंने ऑर्डर किया था, ठीक है, ऐसा ऑजवेल कहता है। अब देखिए फाउलर वाज स्टिल वरीड, लेकिन फाउलर अभी भी चिंता में रहता है, है ना, दैट की Max would return with pistol, कि मैक्स जो है वापस फिर से आ जाएगा पिस्टल के साथ में। अब देखिए ऑजवेल रिश्योर्ड, रिश्योर्ड मतलब होता है बच्चों यकीन दिलाना, ठीक है, उसे यकीन दिलाता है हिम, उसको किसको, फाउलर को यकीन दिलाता है मैक्स वुड नॉट रिटर्न, कि जो है मैक्स अब वापस नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि देखिए बिकॉज, क्योंकि देयर वाज नो बालकनी, क्योंकि उस विंडो के पीछे कोई भी बालकनी नहीं थी, ठीक है, देयर वाज नो बालकनी, वहां कोई बालकनी नहीं थी। एंड मैक्स हैड जम्प्ड, और उसने वहां पर, वो मैक्स जो है वो वहां पर कूद गया था, ठीक है, death, jumped to his death, और वो वहां से कूद गया है और उसकी क्या हो गई है, डेथ हो गई है। क्यों? क्योंकि देखिए बच्चों the room was on the sixth floor, सिक्स्थ फ्लोर पे वो रूम होता है, मतलब छठी मंजिल पे वो कमरा होता है जहां से मैक्स नीचे आ जाता है। लेकिन ये आपकी बुक में ऐसा नहीं दिया है कि वो नीचे आता है फिर क्या होता है, कैसे उसके साथ होता है। लेकिन जाहिर सी बात है कि अगर वो सिक्स फ्लोर से नीचे आया होगा, वहां कोई बालकनी भी नहीं थी, तो उसकी डेथ हो गई होगी। ठीक है, तो ये है बच्चों स्टोरी में, काफी अच्छी स्टोरी थी। और आपने देखा बच्चों कि कैसे जो है ऑजवेल अपने माइंड का यूज करके मैक्स को बुद्धू बना देता है। बुद्धू की मतलब कैसे अपनी बातों में फंसा लेता है उसको, है ना। तो आज की स्टोरी में बच्चों ये था, मैक्स जो है उसकी बातों में आ जाता है कि इनडायरेक्टली वे में वो फाउलर को बताता है और मैक्स इसको सुनता है और वो सच में समझ लेता है कि इस कमरे में जो खिड़की है, खिड़की के पीछे बालकनी है, कि वो खिड़की से कूदेगा तो बालकनी में जाएगा, बल्कि वहाँ कोई बालकनी नहीं होती है। वो उस वो खिड़की से कूदा और जैसे ही कूदा वो मतलब सिक्स फ्लोर पे वो कमरा बना हुआ था और वो कूदने के बाद डायरेक्ट नीचे आता है और जैसे ही वो कूदता है आवाज़ आती है चिल्लाने की, तो ऑजवेल समझ जाता है कि ये डायरेक्ट नीचे जा चुका है, इसका काम खत्म हो गया है। तो ऐसा कुछ स्टोरी में था बच्चों। आपने भी देखा कि ऑजवेल कैसे दिखने में तो जासूस के जैसा बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन कैसे उसने, कैसे उसने अपनी बातों में मैक्स को फंसाया। तो आज की स्टोरी आपको कैसी लगी बच्चों, ये आप कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में हम लोग इसके एमसीक्यू, शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर के साथ में। और आप जानते हैं बच्चों कि 5 एमसीक्यूज आपके सप्लीमेंट्री चैप्टर से आते हैं, 1 आपको शॉर्ट आंसर करना होता है और 1 आपको लॉन्ग आंसर करना होता है। जितने भी आपकी सप्लीमेंट्री रीडर में जितने भी चैप्टर हैं उनसे रिलेटेड इतने क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही बच्चों, bye bye, take care, thank you.